विराट कोहली 97 रन पर थे और भारत को जीत के लिए केवल दो रन की आवश्यक्ता थी 42 वे ओवर की पहली गेंद बांगलादेश के स्पिनर नसुम एहमद ने वाइड फेकी ओनन फील्ड अमपायर रिचर्ड केटल बोरो ने उस गेंद को वाइड नहीं दिया इस घटना के बाद कई लोग इस बात पर चर्चा कर रहे हैं कि क्या यह विराट की मदद करने के लिए नियमों के खिलाफ था जब अमपायर रिचर्ड से इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने बताया कि उनकी राय में गेंद वैलिड थी क्योंकि गेंद मध्य स्टंप के पास से गुजरती थी विराट की मदद करने के लिए उन्होंने कहा कि विराट एक उच्च श्रेणी के खिलाडी है और उन्हें शतक बनाने या परफॉर्मेंस करने के लिए किसी सहायता की आवश्यक्ता नहीं है उन्होंने अपने कौशल से सब कुछ हासिल किया है